इस वीडियो में हम सीखेंगे वक्त बताने से मुतल्लिक, यानी टेलिंग द टाइम। आप भी मेरे साथ पढ़ें। टेलिंग द टाइम. टाइम यानी वक्त और टेलिंग का मतलब होता है बताना। टेलिंग द टाइम. यहाँ नीचे देखिए, आपको एक घड़ी की तस्वीर नज़र आ रही होगी, जिसे हम वॉल क्लॉक भी कहते हैं। घड़ी में दो सुइयां होती हैं, यानी दो नीडल्स। एक थोड़ी बड़ी होती है और एक छोटी होती है। इन दो सुइयों के अलावा घड़ी में आपको काउंटिंग लिखी हुई भी नज़र आती है, यानी नंबर्स लिखे होते हैं वन से ट्वेल्व तक, एक से बारह तक। एक घड़ी में क्या होता है? एक से बारह तक नंबर्स और दो सुइयां। एक थोड़ी छोटी होती है और एक बड़ी होती है। चलें अब हम देखते हैं कि इन्हें इंग्लिश में क्या कहते हैं। The big hand of the clock. ये जो लंबी वाली सुई है इसे क्या कह रहे हैं? Big hand. The big hand of the clock. Clock यानी घड़ी। और ये जो इशारा किया गया है ये किस तरफ किया गया है? इस लंबी सुई की तरफ, जिसे बिग हैंड भी कहते हैं। बिग हैंड हमें मिनट से मुतल्लिक बताता है, इसे हम मिनट हैंड भी कहते हैं। जबकि ये जो छोटी सुई है इसे हम क्या कहते हैं? Small hand. The small hand of the clock. The small hand of the clock, यानी ये क्लॉक का स्मॉल हैंड है या छोटी सुई है। इसे हम आवर हैंड भी कहते हैं, यानी जो घंटों से मुतल्लिक बताता है। अब आप बताइए, ये जो लंबी सुई है इसे हम क्या कहेंगे? बिल्कुल ठीक, ये है बिग हैंड, जो हमें किसके मुतल्लिक बताता है? मिनट के मुतल्लिक। बिल्कुल ठीक। और अब ये जो छोटी सुई है इससे मुतल्लिक बताइए। बहुत खूब, इसे हम स्मॉल हैंड कहते हैं। और ये हमें क्या बताता है?
आवर्स से मुतल्लिक, यानी घंटों से मुतल्लिक। शाबाश। अब हम यहाँ पे जो नीचे घड़ियाँ दी हुई हैं इन पे वक्त से मुतल्लिक पढ़ते हैं, यानी कितने बज चुके हैं, यानी हम वक्त का बताएंगे, जिसे English में हम क्या कहेंगे? Telling the time. Telling the time. सबसे पहली घड़ी की तरफ आइए। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो छोटी सुई है, यानी जो स्मॉल हैंड है, वो वन के ऊपर है, जबकि बिग हैंड जो है वो बारह पे है। एक घड़ी में जब बिग हैंड बारह पे हो और स्मॉल हैंड किसी दूसरे नंबर पे, तो हम ये पता लगा सकते हैं कि क्या टाइम हो रहा है। अब जैसा कि ये स्मॉल हैंड वन पे है, तो इसका मतलब है कि एक बज चुका है, यानी वन ओ क्लॉक। वन ओ क्लॉक। हमें कैसे मालूम हुआ कि एक बज गया है? बिल्कुल ठीक, छोटी सुई एक पे है जबकि बड़ी सुई बारह पे है, ट्वेल्व पे है। स्मॉल हैंड किस पे है? वन पे, और बिग हैंड है ट्वेल्व पे। जब बिग हैंड ट्वेल्व पे हो और स्मॉल हैंड किसी भी नंबर पे हो, तो ये मालूम हमें होता है कि कितने बज चुके हैं। अब दूसरी घड़ी की तरफ आइए। यहाँ पे आप मुझे देख के बताएं कि स्मॉल हैंड किस पर है? बिल्कुल ठीक, स्मॉल हैंड है टू पर और बिग हैंड, बिग हैंड है ट्वेल्व पे। बिल्कुल ठीक, यानी कितने बज चुके हैं? दो बज चुके हैं, जिसे हम English में क्या कहेंगे? टू ओ क्लॉक। टू ओ क्लॉक, यानी दो बज चुके हैं। अगली घड़ी की तरफ आइए। यहाँ पे स्मॉल हैंड किस नंबर पे है? नंबर थ्री पे, और बिग हैंड या मिनट हैंड है नंबर ट्वेल्व पे। तो अब आप बताइए क्या टाइम हो रहा है? बिल्कुल ठीक, थ्री ओ क्लॉक। थ्री ओ क्लॉक यानी तीन बज चुके हैं। अब अगली घड़ी की तरफ आइए। यहाँ पे बताइए आप कि स्मॉल हैंड किस पर है? फोर पे, और बिग हैंड ट्वेल्व पे, यानी चार बज चुके हैं। इसे हम English में क्या कहेंगे?
बहुत खूब, फोर ओ क्लॉक, फोर ओ क्लॉक यानी चार बज चुके हैं। अब इस अगली घड़ी की तरफ आइए। यहाँ पे स्मॉल हैंड है नंबर फाइव पे और बिग हैंड है ट्वेल्व पे। आप बताइए अब क्या टाइम हो रहा है? बिल्कुल ठीक, फाइव ओ क्लॉक, फाइव ओ क्लॉक यानी पाँच बज चुके हैं। और अब इस आखिरी घड़ी की तरफ बताइए कि इधर क्या टाइम हो रहा है? सिक्स ओ क्लॉक यानी छह बज रहे हैं। और ये हमें कैसे पता चला कि सिक्स ओ क्लॉक हो रहे हैं? बिल्कुल ठीक, छोटी सुई या स्मॉल हैंड सिक्स पे है, जबकि बिग हैंड या मिनट हैंड जो है वो ट्वेल्व पे है। तो ये हो गया सिक्स ओ क्लॉक यानी छह बज चुके हैं। अब इस घड़ी की तरफ देख के बताइए यहाँ पे क्या वक्त हो रहा है? बिल्कुल ठीक, सेवन ओ क्लॉक, सेवन ओ क्लॉक यानी सात बज चुके हैं। और ये हमें कैसे मालूम हुआ? स्मॉल हैंड जो है वो सेवन पे है और बिग हैंड ट्वेल्व पे है, यानी सात बज चुके हैं। चलें अब अगली घड़ी से मुतल्लिक बताइए यहाँ पे क्या टाइम हो रहा है? एट ओ क्लॉक यानी आठ बज चुके हैं। बहुत खूब, एट ओ क्लॉक। अब इस घड़ी की तरफ आइए, यहाँ पे टाइम बताएं। नाइन ओ क्लॉक, बहुत खूब, नौ बज चुके हैं। और ये हमें कैसे मालूम हो रहा है? इन दोनों में स्मॉल हैंड जो है वो एट और नाइन पर है, जबकि बिग हैंड ट्वेल्व पे है। तो हमें ये मालूम हुआ कि एट और नाइन ओ क्लॉक हो रहे हैं। चलें अब यहाँ पर आ जाइए, इस तस्वीर में बताइए कि घड़ी में क्या वक्त हो रहा है। बहुत खूब, यहाँ पे दस बज रहे हैं यानी टेन ओ क्लॉक। और इस अगली घड़ी में देख के बताइए, इलेवन ओ क्लॉक, बिल्कुल ठीक, यानी ग्यारह बज चुके हैं। और ये वक्त भी हमने कैसे बताया? स्मॉल हैंड और बिग हैंड को देखकर। स्मॉल हैंड यहाँ पर टेन पर है, जबकि दूसरी घड़ी में इलेवन पे है, जबकि बिग हैंड दोनों घड़ियों में ट्वेल्व पे है, यानी टेन और इलेवन ओ क्लॉक हो गए हैं।
और अब इस आखिरी तस्वीर की तरफ देख के बताइए कि क्या वक्त हो रहा है। क्या आप बता सकते हैं? इस घड़ी में दोनों सुइयां बारह पे हैं, यानी छोटी भी और बड़ी सुई भी, यानी बिग हैंड और स्मॉल हैंड दोनों ट्वेल्व पे हैं। इस वक्त क्या टाइम हो रहा है? इस घड़ी में ट्वेल्व ओ क्लॉक हो रहे हैं, यानी बारह बज चुके हैं। इंग्लिश में क्या कहेंगे? ट्वेल्व ओ क्लॉक। बिल्कुल ठीक। इस वीडियो में हमने क्या सीखा? इस वीडियो में हमने वक्त बताने का तरीका सीखा, यानी टेलिंग द टाइम। अब आप इस वीडियो को दोबारा देखें और साथ में दोहराने की कोशिश कीजिए। इस तरह आप बहुत जल्द टाइम देखना भी सीख जाएंगे।